Osteosarcoma की बात करेंगे, क्या है osteosarcoma और कितने भागों में क्लासीफाई है, इंट्रो में सिर्फ यही बताएंगे हम। तो इसमें क्या है, इसमें तुम्हारा osteosarcoma है क्या, मैलिग्नेंट ट्यूमर बोन का, ये आपका osteosarcoma है। तो इसमें होगा क्या, या तो ऑस्टॉइड या फिर बोन का या फिर दोनों का फॉर्मेशन होगा। इसको क्लासीफाई किया हमने दो भागों में, सेंट्रल और सरफेस। जो सेंट्रल वाला है उसको हम कन्वेंशनल भी बोल देते हैं। तो जो कन्वेंशनल बोलो या फिर सेंट्रल बोलो, उसमें क्या है कि ट्यूमर अराइज होता है तुम्हारे मेटाफाइसिस से ऑफ लॉन्ग बोन्स, ठीक है, लॉन्ग बोन्स के मेटाफाइसिस से वहाँ से ट्यूमर अराइज होता है, ठीक है। और क्या बताया गया है, लोकेशन, एनाटॉमिकल साइट क्या है, मेटाफाइसिस से। मेटाफाइसिस किसका, लॉन्ग बोन्स का मेटाफाइसिस, ठीक है। ये वाला डायग्राम देखो, इसमें यहाँ पर तुम्हें बताया गया है जो मेटाफाइसिस है, मेटाफाइसिस में osteosarcoma देखने को मिलेगा। तो इतनी सारी जगह बताया गया है। टेबल में अगर हम देखेंगे तो यहाँ पर बताया है anatomical site metaphysis, sex males में ज़्यादा कॉमनली देखने को मिलता है, एज यंग में ज़्यादा देखने को मिलता है, टेन टू ट्वेंटी ईयर्स। जो सरफेस वाला है वो तुम्हारा ओल्डर पेशेंट में ज़्यादा देखने को मिलता है। ये मोर कॉमन है मेल्स में, यहाँ पर कोई सेक्स प्रीडाइलेक्शन नहीं है। फिर ये मेटाफाइसिस देखने को मिलता है लॉन्ग बोन्स में, और यहाँ पर भी मेटाफाइसिस या फिर डायफाइसिस में देखने को मिल सकता है। तो डायफाइसिस तुम्हारी कौन सी जगह है, मेटाफाइसिस जो है तुम्हारा मेटाफाइसिस, मेटाफाइसिस के ऊपर तुम्हारा डायफाइसिस, तो ये दोनों में डिफरेंस है मेटाफाइसिस और डायफाइसिस में। इसके अलावा पैथ लोकेशन की बात करेंगे तो लोकेशन भी जो है तुम्हारा, लोकेशन भी तुम्हारे यहाँ पर इंट्रो वाले पार्ट में बताया गया कि सबसे ज़्यादा तुम्हारा कहाँ देखने को मिलता है, नी जॉइंट में देखने को मिलता है, जहाँ पर फीमर का लोअर एंड होता है और टिबिया का अपर एंड होता है, ठीक है। तो साठ परसेंट जो है तुम्हारा सबसे ज़्यादा नी जॉइंट में देखने को मिलता है। इसके बाद ह्यूम तुम्हारा अपर एंड ऑफ ह्यूमरस में तुम्हारा दस परसेंट देखने को मिलेगा और हिप जॉइंट पे तुम्हारा पंद्रह परसेंट देखने को मिलेगा, ठीक है। तो यही वाली बात तुम्हारी लोकेशन वाली बात बताई गई कि फीमर टिबिया वाला पॉइंट और ह्यूमरस वाला पॉइंट और अराउंड हिप जॉइंट वाला पॉइंट, ठीक है। और यहाँ पर तुम्हारा सरफेस वाले में फीमर और ह्यूमरस बताया गया, फीमर का लोअर एंड, फीमर का लोअर एंड, ह्यूमरस का अपर एंड, ह्यूमरस का अपर एंड। तो जो यहाँ पर देखने को मिल रहा था वो तो यहाँ पर देखने को मिल ही रहा है, ठीक है। फिर पैथोजेनेसिस की हम बात करेंगे। पैथोजेनेसिस में क्या है तुम्हारा, वही है कि प्राइमरी और सेकेंडरी टाइप की पैथोजेनेसिस होती है, ठीक है। प्राइमरी में क्या है कि कोई भी पहले से डिसीज़ नहीं होता है, है या फिर पहले से कोई डिसीज़ है उसके साथ कोई आ, मिल मिल कुछ मतलब कि वो नहीं है। यहाँ पर क्या है कि पहले से जो डिसीज़ है उसके कारण होगा, ठीक है। तो यहाँ पर पहले डिसीज़ नहीं होती है, लेकिन फिर भी यहाँ पर कुछ फैक्टर्स होते हैं जो कि इसको डिटरमाइन करते हैं। तीन फैक्टर हैं, पहला जेनेटिक फैक्टर, दूसरा period of active bone growth, third environmental influence. तो जो पहला है तुम्हारा जेनेटिक फैक्टर, उसमें क्या क्या है, हेरिडिटरी म्यूटेशन हो सकता है क्रोमोसोम थर्टीन का।
रेटिनोब्लास्टोमा लोकस वाले केसेस में भी कॉमन देखने को मिलता है। दूसरा है period of active bone growth, किसमें देखने को मिलती है? यंगर एज में देखने को मिलती है, इसलिए यंगर एज में देखने को मिलता है। थर्ड है इन्वायरमेंटल इन्फ्लुएंस, जैसे रेडिएशन या ऑन्कोजेनिक वायरस, ठीक है। फिर और क्या म्यूटेशन देखने को मिल सकता है? आरबी जीन से म्यूटेशन देखने को मिल सकता है, P fifty three tumour suppressor gene में म्यूटेशन देखने को मिल सकता है, M do M D M two gene में म्यूटेशन देखने को मिलता है, और भी कई सारी चीज़ें, लेकिन इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है। सेकेंडरी में क्या है, पहले से कोई डिसीजेज होंगी, जैसे कि तुम्हारा पैगेट्स डिसीज़ ऑफ बोन, दूसरा फाइब्रस डिस्प्लेजिया, तीसरा post radiation, third chronic osteomyelitis और बोन इन्फार्क्ट्स। तो ये तुम्हारी पैथोजेनेसिस हो गई। अब बात करेंगे तुम्हारे क्लिनिकल फीचर्स की। तो क्लिनिकल फीचर्स में क्या है तुम्हारा? क्लिनिकल फीचर्स में सबसे पहले तो तुम्हारे जो मेन क्लिनिकल फीचर्स हैं वो ये हैं कि पेन होगा, टेंडरनेस होगी, स्वेलिंग देखने को मिलेगी, ठीक है। इसके अलावा जो सीरम एल्कलाइन फॉस्फेट है, सीरम एल्कलाइन फॉस्फेटेज एंजाइम है ये, इसका लेवल रेस मिलेगा। कैल्शियम और फास्फोरस का लेवल नॉर्मल रहेगा। तो आप देख रहे हो कि बोन यहाँ पर तुम्हारा बोन से रिलेटेड तुम्हारा वो है ये ट्यूमर, और यहाँ पर कैल्शियम और फास्फोरस में कोई अंतर नहीं आ रहा। फिर इसके अलावा और रेडियोलॉजिकल अपीयरेंस में क्या देखने को मिलेगा? सनबर्स्ट अपीयरेंस देखने को मिलेगा और कोडैम्स ट्रायंगल देखने को मिलेगा। तो बस दो नाम बताने हैं रेडियोलॉजिकल अपीयरेंस में, सनबर्स्ट पैटर्न और कोडमैन्स ट्रायंगल। इसके अलावा तुम्हारा बताया किस तरीके से ग्रोथ होती है। तो सबसे पहले तुम्हारा जो मेटाफाइसिस है उसमें सेंट्रली ट्यूमर अराइज करता है, फिर उसके बाद एक्सटेंड करता है वो लॉन्गिट्यूडनली, ठीक है, लॉन्गिट्यूडनली तुम्हारा एक्सटेंड करेगा और फिर वो एक्सपेंड करता है लेटरली, लेटरली फिर तुम्हारा एक्सपेंड करता है, ठीक है। और फिर तुम्हारा क्या है, ट्यूमर जो है ग्रो करता है, रेंटलेंट पेरियोस्टियम को ब्रीच करता है और रिलेंटलेसली तुम्हारा ग्रो करता है और सराउंडिंग सॉफ्ट टिश्यू को इन्वेड करने लगता है, ठीक है। तो ये तुम्हारा ख़त्म हो गया। फिर इसके बाद है मॉर्फोलॉजिकल फीचर्स में तुम देखोगे ग्रॉसली तुम्हें क्या देखने को मिलेगा और हिस्टोलॉजिकली क्या देखने को मिलेगा। ग्रॉसली कैसा, बाहर से कैसा दिखेगा ये, कोडेम्स ट्रायंगल तुम्हारे देखो हमने बताया था रेडियोलॉजिकली भी दिख रहा है और ऐसे ग्रॉसली भी दिखेगा, ठीक है। बाकी ग्रे वाइट कलर में दिखेगा और बल्कि मास दिखेगा क्योंकि ट्यूमर है ये, ठीक है। कहाँ देखने को मिलेगा, मेटाफाइसियल एंड में देखने को मिलेगा, लॉन्ग बोन के, ठीक है। हिस्टोलॉजिकली अगर हम देखें तो हमको सार्कोमा सेल्स में क्या देखने को मिलेगा, ऑस्टियोजेनेसिस देखने को मिलेगी। ऑस्टियोजेनेसिस मतलब कि फॉर्मेशन होगा हमारे ऑस्टोइड का, ऑस्टोइड का फॉर्मेशन देखने को मिलेगा, ठीक है। ये सारा ऑस्टोइड का फॉर्मेशन हो रहा है, ठीक है। इसके अलावा सार्कोमा सेल्स का क्या देखने को मिलेगा, हाईली प्लियोमॉर्फिक, हाईली प्लियोमॉर्फिक होंगे ये, और तुम्हारे क्या होंगे, प्लियोमॉर्फिज्म देखने को मिलेगा। मतलब कि प्लियोमॉर्फिक मतलब साइज में वेरिएशन, प्लियोमॉर्फिज्म मतलब कि शेप में वेरिएशन। तो अब देखो ये तुम्हारा प्लियोमॉर्फिक साइज में वेरिएशन देखने को मिलेगा और शेप में वेरिएशन देखने को मिलेगा। इसके अलावा क्या देखने को मिल सकता है, हेडिंग हमें यही डालनी है कि सार्कोमा सेल्स में क्या देखने का, देखने को मिलेगा, प्लियोमॉर्फिक और प्लियोमॉर्फिज्म, ठीक है। और तुम्हारा ऑस्टियो ऑस्ट्रॉइड का क्या देखने को मिलेगा, ऑस्टियोजेनेसिस देखने को मिलेगा, ऑस्ट्रॉइड का फॉर्मेशन देखने को मिलेगा। इसके अलावा क्या देखने को मिल रहा है, माइटोटिक फिगर्स देखने को मिल रहे हैं और ट्यूमर जॉइंट सेल्स देखने को मिल रहे हैं, ठीक है। तीन चार ऐसे बना देंगे, ब्लू ब्लू और पिंक से उसको कर दिया, ये तुम्हारे ट्यूमर जॉइंट सेल हो गए। हिस्टोलॉजिकल वेरिएंट्स के नाम भी दिए गए हैं कि इसके और क्या हिस्टोलॉजिकल वेरिएंट्स हैं। तो नाम याद करने के लिए ट्रिक है लस्ट, केवल नाम याद रखो। एल से हो गया लो ग्रेड, एस से हो गया स्मॉल सेल, सेकेंडरी, टी से हो गया टेलांजिएक्टेटिक। तो कुछ भी ना, अगर एक दो नाम भी याद रहेगा तो बहुत अच्छी वाली बात है। तो ये तुम्हारा पूरा खत्म हुआ। अब एक बार टेबल में भी देख लें, हमने जैसे बताया शुरुआत में इंट्रो में हम आपको बताया था कि टेन टू ट्वेंटी ईयर्स में देखने को मिलेगा, यंग में देखने को मिलेगा। और ये यंग वाली बात हमने तुम्हारे पैथोजेनेसिस में भी की थी कि तुम्हारा एक्टिव बोन ग्रोथ यहाँ पर देखने को मिलता है, एक्टिव बोन ग्रोथ उस एज ग्रुप में देखने को मिलेगा, यंगर एज ग्रुप, ठीक है। और लोकेशन वाली बात भी हमने आपको बताई थी कि कहाँ कहाँ लोकेशन इसकी होती है। तो हमने बताया था आपको कि आपका नी जॉइंट होता है, उससे रिलेटेड आपका फीमर का लोअर एंड और टिबिया का अपर एंड। तो हमने देखा था इसको जो है इसके साथ कंपेयर किया था कि फीमर जो है तुम्हारा <clears throat> femur का यहाँ पर लोअर एंड देखने को मिल रहा है, यहाँ पर भी लोअर एंड देखने को मिल रहा है। फिर ह्यूमरस का यहाँ पर अपर एंड देखने को मिल रहा है, यहाँ पर भी अपर एंड देखने को मिल रहा है ह्यूमरस का। इसके अलावा यहाँ पर टिबिया है और हिप भी है। पैथोजेनेसिस की हमने बात कर ली कि प्राइमरी और सेकेंडरी में हमें क्या देखने को मिला, तो जेनेटिक फैक्टर्स थे आपके। प्राइमरी में क्या क्या था, प्राइमरी में तुम्हारे पास जेनेटिक फैक्टर्स थे, एनवायरमेंटल फैक्टर्स थे और period of active bone growth भी, बोन ग्रोथ थी। तो यहाँ पर केवल जेनेटिक फैक्टर्स की बात की है। तो वहाँ पर हमने देखा था क्रोमो थर्टीन्थ वाले में तुम्हें म्यूटेशन देखने को मिल रहा था, क्रोमोसोम थर्टीन में तुमको म्यूटेशन देखने को मिल रहा था। और यहाँ पर तुम्हारा अलग बताया गया है, वो आर बी जीन वाला, पी फिफ्टी थ्री और एम डी एम टू वाला बस बताया है, और भी थे इसके अलावा। और ये तो तुम्हारे केवल जेनेटिक वाला है, इन्वायरमेंटल और एक्टिव बोन ग्रोथ वाले की यहाँ पे बात की नहीं गई है। फिर सेकेंडरी में आते हैं, सेकेंडरी में तुम्हारे पास क्या थे, पहले से कुछ डिसीजेस थी, तो उसमें क्या था तुम्हारे पास, पैजेट डिसीज़ थी, fibrous dysplasia, cartilage tumour, radiation exposure और भी कई सारी चीज़ें थी, ठीक है। यहाँ पर तुम्हारा क्या है पैथोजेनेसिस में, वो हम बाद में बात करेंगे। बिहेवियरल में हम देखते हैं कि ये तुम्हारा हाईली मैलिग्नेंट है, तो हमने शुरुआत में ही बताया था कि ये तुम्हारा मैलिग्नेंट ट्यूमर होता है, ठीक है। ग्रॉस अपीयरेंस में हमने तुम्हारा क्या देखा था कि नेक्रो कॉडेम्स ट्रायंगल देखा था तुम्हारा, और इसके अलावा हमने तुम्हारा देखा था क्या कि ग्रे वाइट है और बल्कि मास है तुम्हारा, है ना। फिर हम आते हैं तुम्हारे हिस्टोलॉजिकल अपीयरेंस में, माइक्रोस्कोपिक अपीयरेंस में। तो सार्कोमा सेल्स देखे थे हमने और ऑस्ट्रॉइड का फॉर्मेशन देखा था। सार्कोमा में क्या देखा था, प्लियोमॉर्फिक, प्लियो, प्लियोमॉर्फिक था और तुम्हारा पॉलीमॉर्फिक था, सॉरी गलत बता दिया शायद, प्लियोमॉर्फिक है और पॉलीमॉर्फिज्म देखने को मिल रहा है, है ना। तो वही है तुम्हारा प्लियोमॉर्फिक, यहाँ पर बता दिया।
और इसके अलावा तुम्हें माइटोटिक फिगर और ट्यूमर जाइंट सेल भी देखने को मिल रहे थे। फिर तुम्हारा हिस्टोलॉजिकल टाइप्स में हम आते हैं तो हिस्टोलॉजिकल टाइप्स में हमें तुम्हें बताया कि हिस्ट, हिस्ट ऑस्टियोब्लास्ट होता है ऑस्टियोब्लास्ट होता है फाइब्रोब्लास्ट होता है ऑस्टियोब्लास्ट कॉन्ड्रोब्लास्टिक फाइब्रोब्लास्टिक और इसके अलावा जो हमने बताया तुम्हारा लस्ट लस्ट में लो ग्रेड और स्मॉल सेल और तुम्हारा एक और था एस से सेकेंडरी और टी से तुम्हारा टेलेंजिएक्टेटिक ठीक है तो जितने भी नाम याद रह जाएँ बढ़िया है। फिर है तुम्हारा स्प्रेड एंड प्रोग्नोसिस की बात करें तो इसका स्प्रेड और प्रोग्नोसिस जो है तुम्हारा हेपेटोजिनस रूट से इसका स्प्रेड होगा और प्रोग्नोसिस जो है इसकी वो पुअर है, ठीक है। तो इसकी प्रोग्नोसिस पुअर होती है, इसकी प्रोग्नोसिस अच्छी होती है, ठीक है। हेमेटोजिनस रूट के बारे में तुम्हें कहाँ बताया, यहाँ पर बताया कि हेमेटोजिनस रूट से तुम्हारा वो होता है, कहाँ कहाँ फैल सकता है, ये भी एक पॉइंट है कि लंग्स, बोन्स, ब्रेन, दूसरी बोन्स में, लंग में और ब्रेन में तुम्हारा ये फैलेगा। तो ये तुम्हारा पूरा ख़त्म हुआ। अब अगला है तुम्हारा सरफेस osteosarcoma.